मित्रों जय माता दी। आज की इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं नवरात्रि, जो कि शरद नवरात्रि होती है 2022 में कब रहने वाला है, कलश स्थापना कब होगी, घट स्थापना कब होगी, विसर्जन कब होगा, अष्टमी कब रहने वाला है, नवमी कब रहने वाला, दसवीं कब रहने वाला है, यानी कि शरद नवरात्रि 2022 के बारे में आपको इस एक ही वीडियो में संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। तो वीडियो में हमारे साथ अंत तक बने रहिए ताकि आपको संपूर्ण जानकारी मिले और बहुत ही प्रेम से कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। शरद नवरात्रि अर्थात दुर्गा पूजा आश्विन मास के शुक्ल पक्ष में प्रतिपदा तिथि से आरंभ होती है और नवमी तिथि तक मनाई जाती है। तो आइए बिना समय बर्बाद किए जान लेते हैं कब क्या रहने वाला है। तो सबसे पहले बात होती है कलश स्थापना की, जो कि नवरात्रि का पहला दिन होता है, पहली पूजा होती है। तो इस बार जो कलश स्थापना होगी वो सोमवार 26 सितंबर को रहने वाली है। इसी दिन प्रतिपदा तिथि रहेगी, तो कलश की स्थापना भी इसी दिन होगी, सोमवार 26 सितंबर 2022 को। कलश स्थापना को ही घट स्थापना कुछ जगहों में कहते हैं, इसमें कोई कंफ्यूजन में नहीं रहना है। कलश स्थापना यानी कि घट स्थापना सोमवार 26 सितंबर 2022 को रहने वाला है। नवरात्रि की दूसरी पूजा रहने वाली है मंगलवार 27 सितंबर 2022 को। अगर बात करें तीसरी पूजा की तो अगले ही दिन बुधवार 28 सितंबर 2022 को रहने वाला है। चौथी पूजा गुरुवार 29 सितंबर 2022 को और पांचवी पूजा शुक्रवार 30 सितंबर 2022 को रहने वाला है। छठी पूजा की बात करें तो शनिवार 1 अक्टूबर 2022 को रहने वाला है। सातवीं पूजा रविवार 2 अक्टूबर 2022 को, आठवीं पूजा सोमवार 3 अक्टूबर 2022 को, नौवीं पूजा मंगलवार 4 अक्टूबर 2022 को रहने वाला है और विजयादशमी रहने वाला है बुधवार 5 अक्टूबर 2022 को। इसी दिन मां दुर्गा के मूर्तियों का विसर्जन भी किया जाएगा। लेकिन यहां पे एक चीज का ध्यान रखें, विजयादशमी में रावण दहन जो होगा वो 4 अक्टूबर को ही होगा। माता का विसर्जन जो है बुधवार 5 अक्टूबर को होगा, लेकिन रावण दहन 4 अक्टूबर को ही होने वाला है। इस बार नवरात्रि में हर तिथियों में एक एक दिन है। कई बार तिथियों का लोप हो जाता है तो आप पाते होंगे कि दो किन्हीं दो पूजा एक ही दिन में पड़ गई, लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, हर पूजा अलग अलग दिन में है, जिसकी जानकारी मैंने आपको इस वीडियो के माध्यम से दी है। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। कुछ और भी जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपका अपना है, उसमें हमसे जरूर पूछें। इसी तरह की अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के लिए जुड़े रहें Dharma Shiksha के साथ और देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।